Garden of Ben-Ben chapter 3 को complete देन के बाल हमारे पास जो चीदे निकल के आती हैं वो है सबसे पहला है chapter 4 में क्या होने वाला है I mean chapter 4 में हमें कौन देखने को मिल सकता है chapter 3 के end में whiteboard पे लिखा हुआ था gesture के बारे में या फिर शेरिफ के बारे में और main thing था kingdom के बारे में यह चीज कहीं न कहीं शो करती है about the medieval times यानि कि जहांपर kingdom होगा और वहीं पर एक queen भी होगी कहीं न कहीं कह सकते हैं कि जो next chapter है वो medieval time पर based होगा नमस्कार दोस्तों सौगत अपसाभी का एक ने episode में जहांपर आज हम बात करने वाले हैं चैप्टर 4 से related कई सारे details और theories कौन-कौन से mascot हमें अब देखने को मिलने वाले है इन दी upcoming chapter 4 यहाँ पर मैं मान के चल रहा हूं कि आप लोगों ने हमारे chapter 3 का explanations अच्छे से देखा होगा जहांपर मैंने full ending और secret ending के बारे में भी बताया है अब वो चीज इतनी ज़रूरी इसलिए है क्योंकि वही चीज से वही details आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले है आई मिन प्रॉपर नहीं लेकिन वह चीज जो की हमें chapter 4 में देखने को मिल सकती है इसलिए make sure के आपने वह वीडियो देखी हो और अब तक आपने नहीं देखी है तो आपको लिंक मिल जाएगा आई बिटन पर इससे पहले वह वीडियो ज़रूर देखना आपका लाइक चैनल सब्सक्राइब आगे बढ़ने में तो लाइक करना भी ना भूलें सब्सक्राइब लेकिन आगे बढ़ने से पहले बिग थेंस तो आच चैनल मेंब्रस देख ग्रीक गॉल्ड लेथल क्रेटोस शैडोब्रो और अगर आप चाहते हो हमें सब्सक्राइब करना तो बहुत ही इसलिए कर सकते हो चैनल में पर दिए गई जॉइन बिटन पर क्लिक करके जहां पर आपको मिलता है हर वीडियो का लिए एक्सिस और भी धेर सारे बेनेफिट सो जारे से पहले एक बार जॉइन को चकट करना आपको भी ना भूले आइए फिर काईटन ऑफ बैंड बैंड चैप्टरी के एंड में जहां पर हमारी बॉस फाइट होती है चामाट करते आ रहे हैं लेकिन वहीं पर हमें एक और मैस्कॉट देखने को मिलता है मैस्कॉट है या फिर कोई एंटिटी है हमें नहीं पता लेकिन फिलाल के लिए उसके पास टू बाडिज है आइमीन दो अलग अलग बाड़ी को फ्यूज करके एक करेक्टर बनाया है जो की मिक्स चैप्टर 4 का जो टीजर निकल के आया है उसमें भी हमें यहीं दोनों शक्स दिखाए गये हैं वहीं सिंगल शक्स दिखाए गया है जो की दो बाड़ी से बना है तो कहीं न कहीं यह जो मैस्कॉट है वो चैप्टर 4 का एक मेन एंटागरेश हो सकता है जा तक हम देख पाते हैं इसी चैप्टर के एंट में हमें एक वाल पे लिखा हुआ कुछ वर्ट्स मिलते हैं जो की है फाइंड किंडम फाइंड शेरिफ और जेस्टर से दूर रहें अब जेस्टर जो है हमें नहीं पता कि वो कौन है लेकिन हमें देख पाते हैं कि मेभी हमें उसी से बचना है और हमें पहुँचना है किंडम में अब यहाँ पर किंडम हैं और यहाँ पर शेरिफ भी है किंडम को बचाने के लिए वहाँ पर कोई राजा या फिर रानी तो होगी ही सो यहीं पर निकल के आता है हमारा new mascot जो की इसी पार्ट में introduce हुआ है जी हाँ मैं आपर बात कर रहा हूँ Queen Bouncilia की सो यहाँ पर हम देख पाते हैं कि maybe हमें kingdom को protect करना होगा जेस्टर से और वो क्या पता है कि वो कोई army होगी जो की single mascot का नाम नहीं होगा क्या पता कि वो कोई army होगी जिससे की हमें protect करना है kingdom को और उसमें हमारा साथ देने वाला है शेरिफ में भी ये सिर्फ और सिर्फ एक तरह की बेरी theories है क्योंकि हमें ने पता कि next chapter में क्या पता कि कोई और हिविला निकल के आ जाए लेकिन यहां पर हम बात कर रहे है gesture की अब मैं इस character पर इतना जोर इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि जब आप chapter 4 की photos देखोगे तब वहां पर आपको यही face बार बार देतने को मिलता है round wall है जहां पर एक दरवाजा है और उसी के अब यह भी मेरे ख्याल से एक counterpart हो सकता है एक दूसरे का क्योंकि जहां पर हम देख पाते हैं कि एक smile कर रहा है और एक sad है I mean एक उदास है और एक हस रहा है so फिलाल के लिए gesture यह है तो फिर यह कोई दरवाजा है जहां पर उसकी photo दिखाना I don't think so कि यह कुछ main बात हो सकती है क्या पता कि यह gesture ना हो यह कोई और हो लेकिन हमें यह भी बुलना नहीं चाहिए कि यह पूरा chapter based होने वाला है शरीप टोच सर पर जो कि हमें दिख रहा है कि maybe इसी पर हो सकता है full focus लेकिन हमें नहीं पता कि कि यह हमारे साथ काम करने वाला है या फिर हमारे against हमारे साथ में इसे बोल रहाँ क्योंकि हमारे पास already एक company है from the chapter 3 यानि कि मैं आपर बात कर रहा हूँ baby opella bird की so यह बात तो तह है कि हमें maybe chapter 4 में पूरे पार्ट में baby opella bird के साथ ही हमें पूरा game खेलना होगा हमें नहीं पता लेकिन यह है कि अगर ऐसा होता है तो कहीं न कहीं वो हमारी help करने वाली है game के किसी पार्ट में कि यहाँ पर बात हो रही है kingdom की medieval times की queen की jester की sheriff tosher की जो की actually एक तरह का cop है लेकिन वहाँ पर ये भी आ चुका है जो की मेरे ख्याल से एक criminals होंगे और हमें maybe यहाँ से बाहर निकलने के लिए हमें queen bounce उले की help करनी पड़ेगी उनके kingdom को जिंदा रतने के लिए लेकिन फिर क्या पता कि हमें end में betray मिल जाए from the queen bounce से लिए हमें नहीं पता लेकिन कई हद तक मुझे लगता है कि हमेशा chapter end जब होता है तो हमें cliffhanger पे टकते हैं garden of band band chapter 4 release होने वाला है इसी साल July 8 को याने कि एक मैना और बचा हुआ है इस part को आने में जहां तक बात रहे है नाम की तो जी हां band band दो रहे गा ही क्योंकि वो इस पूरी कहानी का main I think main focus है क्योंकि जहां तक हमें चाहिए हमारे बच्चे जो कि अब तक हमें नहीं मिले हैं तो क्या पता कि वो कहीं ने कहीं कुई इनके पास ही होंगे और जहां पर हम देख पाते हैं ये photo और ये mysterious character अब हमें नहीं पता कि ये assignment gesture है या फिर कोई और होगा लेकिन जहां तक बात रहे इस game के end में यानि की secret end में जहां पर हमें एक voice card मिलता है और हम एक assembly को बुलाते हैं जो कि हमें बाद में मालुम चलता है कि ये और कोई नहीं ये assembly जोल्फियस के लिए था अब यहां पर हम देख पाते हैं कि वो neat से जाग चुका है और I don't know but वो हमें sorry कह रहा है हमें ने पता कि वो क्यों हमें sorry बोल रहा है लेकिन ये हमें sorry बोल रहा है प्लस हमारे पास आने की कोशिश करता है सो यहां पर ये word सुनके हमें लगता कि हमें कोई खत्रा है जॉल्फियस से सबसे पहले मुझे लगा था कि कहीं न कहीं जॉल्फियस और स्टिंगर फ्रेंग का कोई न कोई connection होगा क्योंकि स्टिंगर फ्लाइन ने जॉल्फियस को दिखाय था हमारे यानि कि वो बीच दिखाय था हमें जहां पर जॉल्फियस भी था लेकिन वहीं पर हमें नहीं पता कि हमने इस गेम के एंड़ में स्टिंगर फ्लाइन से चुटकारा मिला भी है कि नहीं मिला है बस हमें यह देख पाते हैं कि जंबो जॉश और स्टिंगल फ्लाइन के लड़ाई होती है जहां पर स्टिंगल फ्लाइन और वो दोनों बर्ड्स यानि कि उपला और टाटर बर्ड यह दोनों ही उसके उपर जंप कर जाती है और वो जली फिच जंबो जॉश को दबा दिता है वहीं पर इक गेम हमारे दियंड होता है तो हमें नहीं पता कि उनके साथ क्या हुआ जहां पर हम देख पाते हैं कि चैप्टर वन में हमने उपला बड़ को नीचे गिरा दिया था लेकिन अगेन वो चैप्टर टू में वापस आ गई और अब वो यहाँ चैप्टर थू में भी आ घई जम्बो जॉश ने मार दिया था वहीं पर हम देखते हैं कि इस पार्ट में वो फिर से आ गई तो कहीं न कहीं हम देख पाते हैं कि ये सारे जो भी मेस्कॉर्ट है हमें पता है कि ए कले से बने है तो क्या पता कि जो इनकी property है वो असर में एक clay के जैसे ही होगी है मिन कि वो अपने आपको revive पर पा रहे होंगे I mean regenerate कर पा रहे होंगे अपनी body को सो कही ना कही हमें लगता है कि इन सब को हराना मुश्किल है हम इनको नहीं आरा पाएंगे बस यही देखना है हमें कि जो हमारा player है I mean जो भी वो woman है वो अपने बच्चों को किस तरह से किस आलत में यहां से बाहर निकलवाती है निकालती है इन सबी से बचके क्योंकि हम देख पाते हैं कि इन समकों बाहरना मुश्किल है जिनने भी हम मार रहे हैं वो next part में comeback कर रहा है तो अगर ऐसा ही रहा तो हम कोई भी villain को proper तरह से finish नहीं कर बाएंगे और एक के बाद एक part आते रहेंगे लेकिन बस मुझे doubt यह है कि next part भी chapter 3 की तरह ही boring ना हो जो लोग मुझे comment कर रहे हैं कि भाई आपको इस game के बारे में ऐसा कुछ ने बोलना चे तो guys मैं यह नहीं मानता जो भी reverse होते हैं या फिर जो भी चीज को वो लोग use करते हैं तो उस खावर review देते हैं वही मैंने भी दिया है chapter 3 को रेली में मुझे game अच्छा नहीं लगा है बस अगर end का sequence में हटा दूँ तो ये game पूरा का पूरा zero है कहानी के मामले में भी और gameplay के मामले में भी लेकिन हमारे अदत है theories निकालने की theories बनाने की तो हम इस कहानी को लेकर भी theory बनाएंगे चाहे कहानी कैसे भी हो बट hopes हो कि इस पूरी series का जो end होगा वो बहुत अच्छा होगा और हम satisfy कर पाएंगे कि हमने इस सारी series को इस चैनल पर cover किया है या फिर gameplay किया है आल राइट होप आपको ये वीडिय अच्छे लगी हो बांकी वीडियोस के तरह ही जहाँ पर हमने कई सारी चीज़ों को cover किया है जो कि मैंने chapter 3 के end में cover नहीं किया था इस वज़े से क्योंकि I thought कि इस चीज़ पर एक separate video बनाने चाहिए जहाँ पर हम अच्छे से बात करेंगे जेस्टर के बारे में या फिर जो भी chapter 4 में होने वाला है उन सब के बारे में जाने से पहले रिक्वेस्टर आप सब्सक्राइब किया हो प्लस बेल आइकन को आल पर सेलेक्ट किया हो मैं यह बार बार नहीं बोलोगा लेकिन फिर भी आप लोग हो चाहरो तिल डेन मैं विकी मिलता हुआ अपर पिसोड में अपना ख्याल रोखें मज़े करें खुश रहें और देखते रहें धन्यवाद